Good morning students. Last video में हमने ईवीएस का chapter plant around us start कर लिया था। आज हम इसके एक्सरसाइज करके इसको फिनिश कर रहे हैं। So question number one is match the following. आपको इसमें मैच करना है। यहाँ पर है ए कॉलम एंड यहाँ पर है बी, इनको इससे मैच करना है। सो फर्स्ट इज़ ट्री. थोड़ा सा पहले रिवाइज कर लेते हैं कि ट्रीज़ क्या थे। ठीक है, ट्रीज़ होता है जो बड़े बड़े पेड़ होते हैं उनको हम ट्रीज़ बोलते हैं। उसके बाद होता है श्रब्स। श्रब्स क्या होता है? जो छोटी झाड़ियाँ होती हैं उनको हम श्रब्स बोलते हैं। जैसे आपने देखा होगा रोज़, है ना, रोज़ का जो पेड़ होता है वो एक पेड़ हो, झाड़ी जैसा होता है ना, तो उसको हम बोलते हैं श्रब्स। उसके बाद आते हैं जो बहुत छोटे होते हैं वो होते हैं हर्ब्स। जैसे आपने देखा होगा पुदीना बहुत छोटा होता है ना, नीचे नीचे ही रहता है हमेशा। और जो भी छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जैसे छोटा छोटा घास हो गया, ये सब होता है हर्ब्स। ओके, एंड क्लाइंबर होता है बेल, जो ए, जो अपने सहारे नहीं खड़ी हो सकती है, वो दूसरे, वो किसी पेड़ के सहारे, आपने देखा होगा ना, किसी पेड़ के सहारे उस पेड़ पे चढ़ जाती है, या फिर साइड में दीवार होगी तो दीवार पर चढ़ जाएगी, है ना। वो खुद से खड़ी नहीं हो सकती, इसलिए वो अपने मतलब किस जो उसके पास होता है उस पर चढ़ जाती है। ठीक है, सो फर्स्ट है ट्री। ट्री को किससे मिलाएंगे? कौन सा ट्री है इनमें से? रोज़, मैंगो, वाटरमेलन या फिर ग्रास। कौन सा है ट्री? मैंगो, बिकॉज मैंगो का ट्री ऐसा बड़ा होता है ना, तो मैंगो वाला हो गया है ट्री। हर्ब, हर्ब मैंने अभी बताया आपको जो बहुत छोटे होते हैं, तो ग्रास मतलब घास बहुत छोटी होती है। उसके बाद श्रब, श्रब्स क्या होते हैं? झाड़ी, रोज़ हो जाएगा। एंड क्लाइंबर मतलब बेल, वो हो जाएगा आपका watermelon. Clear? Next is fill in the blanks. Fill in the blanks है very big plant are called. जो बहुत बड़े प्लांट होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? उनको हम बोलते हैं tree. Small plants are called, और जो छोटे प्लांट्स होते हैं उनको हम बोलते हैं श्रब्स। क्या बोलते हैं? Shrubs. Last is very small, मतलब बहुत छोटे प्लांट्स आर कॉल्ड, बहुत छोटे प्लांट्स को हम बोलते हैं हर्ब्स। क्या बोलते हैं? हर्ब्स। ओके, क्लियर हो गया ना इतना? बहुत छोटे मीन्स जैसे आपने देखा होगा पुदीना बहुत छोटा छोटा रहता है, ग्रास मतलब घास बहुत छोटा छोटा रहता है। ठीक है, ये सब हो जाएगा हमारा हर्ब्स में। And question number three is draw. आपको ड्रॉ करना है क्या? वन ट्री, एक ट्री ड्रॉ करना है, उसमें कलर करना है। उसके बाद है वन शर्ब। शर्ब मैंने जैसे कि अभी बताया कोई भी झाड़ी, ठीक है, मैंने आपको श्रब्स लिखवाए भी थे फाइव, उनमें से आप कोई भी वन बना लीजिएगा। एंड वन हर्ब, हर्ब अभी मैंने बताया आपको जो बहुत छोटे होते हैं, फॉर एग्जांपल आपका मिंट हो गया है, ग्रास हो गया है, ये सब आपके हर्ब्स हो जाएंगे। तो कोई भी एक एक की आपको पिक्चर ड्रॉ करनी है, क्लियर। तो इसको आपको आज की डेट में ईवीएस के नोटबुक में ये करना है।